चलो कुछ आपने एक्जामपल हल करते हैं एक्जामपल हल करने के लिए हम सीधे चलते कहाँ पर कंडिशनल स्टेट्मेंट इफ पढ़े कि निये बताओ पढ़े हैं तो चलो सीधे हम इफ करते हल है ना इसी में जाबस्क्रिप्ट लगाते यह लोकल वेरेबल ग्लोबल आपने कर लिए पहले ही मतलब बहार डिफाइन करना है चलो इसको हटाओ और सीधे हम जो है बॉड़ी के अंदर क्या लेते हैं पढ़े करें स्क्रिप्ट यहां लगाते हैं चलो है रहाटारा के नियम के लिऊते नहीं के था जा इतव प्रोग्राम लोकल भी है तो आप गड़ी चला सक्थे इंड़ा रहे तो एक ही वेलू कितनी है aumentar अच्छा एक ही बैलू नहीं एक बैरेबल एज 18 उसके बाद अपन लगा देते हैं क्या इफ और इफ लगाओगे अंदर क्या देना है एज बड़ी है या बराबर है 18 के और यह जो है आपका ब्लॉक है जिसके अंदर आपको लिखना होता है कभी इसी के अंदर लिखते हैं त अलर्ट से कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं तो आप डॉकुमेंट डॉट राइट से करो यहां क्या कर दो बताओ जरा बधाई हो वही अपना सिस्टम पुराना वाला कोई दिक्कत थोड़ी इतना भी हो सकता है यहां देखो रन करके देखो इसको बधाई है मान लोग हम यहा और रहा हो तिसको बलते हैं Simple If Simple If मतलाव जिसमें सिप सही condition है गलत नहीं है और गलत के लिए सी देख्या लगा दो एल्स नहीं तो देखो यदी ऐसा है तो नहीं तो समझगे एल्स मतलब नहीं तो और इसी document.write को अपन क्या कर देंगे यहां पर और यहां क्या कर दोंगे अभी आप बच्चे हो है ना ऐसा कर सकते हैं देखो ज़रा करते हैं और अगर 18 बड़ा कर दोगे तो यह देखो समझ गया अच्छा हम एक और काम कर सकते कहां पर जो बैरेबल ले हैं love,airherate円 में 18 ले रहा है lerek न ले रहा है तो कैसे ले रहा है अभी इसी पर हम runtime पर ले चाहते कोई भेक्ति runtime पहार बोले कि भाहिशाब यहां चलो enter करो तो उसके लिए अभान रहा हम न क्या कर देंगे please enter your age ठीक बत इतना भी कर दोगे चलेगा चलो इसको semicolon से बंद कर दे देखो ज़रा होता है कि निकाम हमारा है ना क्या करोगे 20 कर दे और फिर से refresh करो तो देखो run time पर काम हो रहा है मतलब आपको तोरांट अगर enter नहीं करना है आप प्रॉंट ले लो नहीं तो आप यहां define कर देना कोई दिक्कत थोड़ी तो यह अच्छा है कि वह अच्छा है तो यह वाला आप कर लेना अच्छा एंसा भी हो सकता है यह एज के अलावा आप दूसरा प्रोग्राम बनाओ चलो नाया यह रहने दू के फिर रहने दूर मैं फिर एक काम करता हूं नया पेज लेते जाते इसको से बैस करते जाते हैं इसका नाम रख देते आपन इस प्रोग्राम दे दूँगा मैं तो आप देखो इसको हटा देते हैं यह पूरा हटा दो यह प्रॉम्ट रहने दे अब आप बोलोगे कि परसेंटेज लेना हमको कि परसेंटेज भी होता है ने परसेंटेज में दो egy कंडिशन रहती है कि 60% और 50 क्या रहता है एग रेट भी रेट बनता है कि ने तो कितनी रहती है तीन चार रहती है पांच छे दस जितनी रहती है हाँ यह अपन ले लेते हैं परसेंट और प्लीज एंटर यूर परसेंट ने बोल सकते हैं यह अब जो भी परसेंट आएगा उसको डिफाइन करना है इफ और इफ में जो statement इसके अंदर अपन क्या प्रिंट कर देंगे document.right क्या होगा बताओ जारा ए ग्रेड इस प्रकार और यह semi-golant से अपने terminate कर दें हा या ना बस नहीं रहता है else के बाद if भी होता है क्या होता है if तो यहां पर फिर से लिख देंगे अपन क्या रुख जाओ यह आपका bracket रहेगा और फिर से आप define करोगे क्या बताओ percent को हर बार जब तक कि आपकी condition पूरी नहों तब तक आप क्या करोगे बड़ा है बराबर किसके 60 के अंदर आकर क्या करोगे वह document.right ग्रेट कुन सा आएगा बी आ जाएगा आपन मानलो भी ग्रेट है क्योंकि नब्बे नब्बे वाले पर रहते हैं तो ऐसे LC पर LC कब तक चलेगा आपका बताओ जब तक कि आपकी condition परसेंट कितना हो जाएगा 50 तो यहां क्या हो जाएगा सी और कुछ ने रहेगा तो क्या होगा कुछ ने रहेगा क्या होगा दी तो यहां क्या कर देंगे document.right ठीक है document.right में क्या कर दोगे Degrade इसके लिए अपन Mark Seed वाला प्रोग्राम भी बना सकते हैं कि वहाई कितने Marks मिले हैं वही वाला जो बताया है समयने ठीक है चलो इसको run करें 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 enter कितने % चाहिए आपको 76 कर दो है ना रिफ्रेस करो 62 कर दो 64 पिर से रिफ्रेस करो 55 करो सब काम कर रहा है तो यह क्या होगी multiple condition मतला एक हुआ आपका simple if इतना बस एक हुआ if के साथ में else और एक हुआ if के साथ में else देखो मतला if else if else if फिर else if फिर else if चलते जाएगा तो तीन प्रोग्राम हो गया ठीक है अब देखो conditional statement में आपका simple if हो गया else if हो गया अब एक और होता है switch switch भी एक प्रकार से धेर सारी condition बाला होता जैसे variable में अपन दे देते हैं और वर चलो switch का मतलब होता है बता बोर्ड में switch लगा कि नहीं तो तो वो switch क्या काम करता देखो जारा आप पहली बार आये हो कमरे में आपको पता नहीं हो fan किस से चालू होता है तो आप एक एक करके प्रेस करके देखोगे, एक नहीं हुआ क्या, बंद, दूसरा नहीं हुआ क्या, बंद, तीसरा नहीं हुआ क्या, बंद, मतलब जब भी आप चालू करोगे तो उस बटन से बाहर होगे, मतलब आप ऐसे नहीं क्यों चूखे बैठे हैं, तो एक तरीके से क क्या होगा एक बार आप कंडिशन चेक करोगे हो या ना हो उससे बाहर हो ना है बटन छोड़ोगे कि छोड़ोगे तो उसे बोलते ब्रेक मतला चालू हो या ना हो यह से मान लो यहां देखो अपने एक बैरेबल लिए ए ए ले या फिर स्ट्रिंग ले उसको डबल कोट में सि गुड नई हुआ है जो भी है है ना मतलब आप यहां अंसर प्रिंट कर सकते अपने साफ से तो सिंपल सी बात अपन क्या करेंगे चलो अपन करके देखते इसको नया डॉकुमेंट बना लेते अपन और नया डॉकुमेंट बनाखे इसको सेप कर लेते हैं स्विच के नाम से स्विच.html ठीक है और कॉपी कर लेते ताकि हम टाइम बचा सके इसको पूरा हटा दो अच्छा यह हम ले लेते हैं अल्रेडी जो हमारा प्रॉम्ट बाला है है ना प्रॉम्ट बाला प्रॉम्ट में प्लीस एंटर क्या होना चाहिए है अल्फा बेट यह जो भी है ना प्ल स्विच स्विच को कर दो अल्फा मतलब है पंख्छा चालू करना उसको अपने स्विच में माप लिए मनी केस कर खें փकेस किया है ठीक है और एक कैसा आएगा पताओ एक एकासा आएगगा डबल उसमें ए तो यहाँ पर आपको कॉलन लगाना है और कॉलन लगा के आपको लिखना है document.rl और यहाँ लिखना है बॉबल बॉबल बनना सकते की ने बॉबल और consonant उसके बाद इसको भी कर दो बन case case अगर क्या है case में अगर क्या है e e भी क्या है आपका bubble पाँच हे स्वार है मतलब 5 है ना स्वार आप ऐसे लगा दोगे अच्छा इनको मैं आप poppy कर लेता हूँ क्योंकि 5 भार paste करना है ठीक है उसके बाद ऐसे case आपका क्या हो जाएगा बता हो जारा case आपका क्या हो case क्या हो जाएगा आपका ओ तो ये भी bubble है फिर case क्या हो जाएगा आपका ये भी bubble है पर अगर इसके अलावा होगा तो क्या होगा default तो आप क्या करेंगे default ठीक है और default मैं देखो कुछ नहीं करना है colon लगता है और वोई चीज़े आपकी unknown अब unknown क्यों लिखेंगे हम बताओ क्या लिखेंगे document.write document.write लिखेंगे और यह लिखेंगे consonant नहीं लिखेंगे भाई वो बेंजन है अब एक और चीज़ बताओ मुझे हर बार break करना था देखो हर case के बाद क्या करना था break मतलब आप चालू करते हो switch को छोड़ते हो तो break लगाना जरूरी है नहीं लगाएंगे तो क्या होगा बहुत दिक्कत होगी तो पहले ता अपन रन कराग देखते है इसको यह था open browser prompt नहीं आया क्या अपन ने कुछ गडबड करे है ठीक है prompt तो नहीं आया नहीं नहीं लगाएंगे न वो अंदर बॉबल आप कुछ भी लिखो उसको कुछ फरकने पड़ता यहां आपको curly bucket लिखना है अब देखो यह देखवा आगया अब करते हैं ए यह क्या है बता इतने सारी क्यों आये हैं गलत है न यह गलत है तो आपको क्या करना है हर एक के बाद थो स्फिंपल सी बात है आप एक दावाए फिर दूसरी उंगली दूसरा तीसरा दाभा देस चीज़ सबतीटीश की चालू ने प्रेश्य करना था आपको एक फैंप तो यहां पैय आपको कोई एक चालू करना ना ए रहेगा तो वाबल है या ए रहेगा तो वाबल है हर एक में वाबल वाबल थो टाइप करना है तो इन पांच के लाब़ जो आएगो कौन सुने तो आपको हर एक के बाद क्या करना है ब्रेक और ब्रेक के लिए क्या करना होता ह लगाना अब इस ब्रेक को हर बार करना पड़ेगए ह। इसके बार भी ब्रीक में और इसके बार भी ब्रेक पर breaker आपके प्सक्राइब एक बात बताव आपके पास 10 बटन है नौवे आपने चालू करके देख लिए नहीं हुआ आप चालू करके अब लिखो जी समझ गए तो multiple case है उसके लिए क्या use होता है switch और अगर multiple condition उसके लिए if और else if और दो condition है तो else if एक ही condition है तो simple है तो यह हमारे कितने होगा यहाँ पर conditional statement हो गई है ना इसके सारे प्रोग्राम दे दूँगा मैं पूरे examples है और बहुत सारे प्रोग्राम मैं जब अलग से एक वीडियो बनांगो नो उसमें और हल करो दूँगा revision के लिए